नमस्कार आप देखेरें न्यूज एटीन मैं हूँ आपके साथ मेनका चौधरी इस बुलिटिन में खबर उत्रा खंड से देहरादून में होने वाली ग्लोबल इन्वेस्टर समिट के तैयारियां जोरू पर है और आज सीम पुशकर सिंग धामी ने कारिक्रम इस्थल पर जाकर तैयारियों का जैसा लिया है एफराइ पहुँचकर सीम धामी ने एक-एक तैयारी के बारे बेजवानकारी ली इस मौकी पर मुख्यमंत्री ने समिट के बनाए गय मीडिया सेंटर का भी उदगाटन किया है मुख्यमंत्री ने कहा कि ये समिट राज्य के लिए बहुत ही महत्वपोन है और इसलिए सरकार कोई कमी नहीं छोड़ना चाहती सीम ने कहा कि पूरे शहर की सड़कों को दुरस्त करने के साथ ही सौंदरी करण भी किया गया और ऐसा उत्रखंड में पहली बार हो रहा है राज्य के लापकारी होंगे राज्य में रोजगार देने के लिए जिनकी ज्यादा प्राफ्निक्ता होगी हम अपने उसमें वी उनको प्राफ्निक्ता देए गलोबिल एनवेस्चर समिट के लिए قरीब 40 जादा आईएस PCS अफसरों समेत कुल 303 अफसरों को लाइजन अधिकारी के रूप में जिमिदारी दी गई है समिट के लिए तक्रीबन आठ से दस हजार सीटिंग कैपसिटी का हॉल बनाया गया है जिसमें अलग-अलग कैटेगरी में सीटिंग अरेंजमेंट किये जाएंगे प्लाटिनम कैटेगरी में प्रधान मंत्र के साथ ही तक्रीबन डेड़ सो के आसपास बड़े उद्योग पती बैठेंगे मही 15 से जादा देशों के राज़ दूद भी इस समिट में शामिल होने आ रहे हैं नियूज़ईटीन ने मुख्य हॉल का जायसा लिया आप दिसंबर से सुरू होने जा रहे है गलोबल इंवेस्टर समिट की तैयारियों को अंतिम रूप दिया जा रहा है यह आप देख सकते हैं यह वो मुख्य हॉल है जहां पर इस पूरे गलोबल इंवेस्टर समिट का मुख्य आईजन होना है इसी हॉल में परदान मंत्री आएंगे आप देख सकते हैं कि यहाँ पर तीन अलग से चेयर लगाए गई हैं जिनमें परदान मंत्री, मुख्य मंत्री और अन्य जो बड़े उद्योग पती हैं वो यहाँ पर बैठेंगे इस पूरे हॉल की करीब जो कैप सिटी है जो मोटा मोटा एक आंकलान किया गया है दस हजार लोगों के बैठने की छमता का यह हॉल तयार किया गया है पूरे हॉल को तीन कैटेगरी में डिवाइट किया गया है पहली जो क्यू होगी जिसमें परदान मंत्री होंगे मुख्य मं की यहानि कि अगहा थां की यहांद मुद्ध रही है अभी यह यहांपर पंडल को तयार किया जा रहा है इसको गोल्ड कैटिगरी का दर्जा दिया गया है और गोल्ड कैटिगरी की कैपिसिटी करीब छे से साथ जार लोगों की बैटने की बेहुस्ता यहां पर की जा रही है आज दिसम्बर को परदान मंतरी नरेंबर मोदी इस गलोबल इंवेस्टर समिट का उतगाटन करेंगे तीन से अधिक केंद्रे मंतरी भी इस कारेकरम में पहुँचेंगे पंद्र से अधिक देशों के राजदूतों का भी पहुँचने का यहां पर कारेकरम है Global Investors Summit में आने वाले महमानों को उत्राखन के वेंजनों के साथ ही उत्तर से लेकर दक्षिन भारत तक के अलग-अलग वेंजन के स्वा चखने को मिलेंगे Global Investors Summit के लिए दहरादून के FRI Campus में अत्या धुनिक Tent City तयार की जा रही है जिसमें देश-विदेश के इन्वेस्टर दो दिन तक इन्वेस्टमेंट की दिशा में काम करेंगे Summit में 10,000 लोगों के आने का नुमान है वहीं आने वाले महमान उत्राखन के खान पार संस्क्रीती को समझेंगे इसलिए खासतोर पर पहाड़ी खाने की व्यवस्था की जा रही है जिसके लिए कैंपस को 4 जोन में बटा गया है जिसमें प्लेटनियम, डायमंड, गोल्ड और नॉर्मल कैटरिंग दी गई है जिसमें ब्रेकफास्ट, लंच य स्नैक्स की भी व्यवस्था रहेगी मुंबाई के 5 स्टार होटल से कैटरिंग की व्यवस्था की गई है जबकि पहाड़ी वेंजनों में मिलेट फूड को मेन्यू का खास हिस्सा बनाए गया है बाकी सारे कुजीन के साथ साथ मिलेट कामलों ने ध्यान रखा कि मिलेट के एक दो आइटम रहेंगे मेन्यू में खास तौर पर साथ इंडियन, पंजाबी, सिंधी खाने के साथ ही लखनओ के कबाब, जंगोरी की खीर, मंडूए के बिस्किट भी शामिल रहेंगे मिलेट येर होने के नाते पियम मोधी के लिए खास तौर पर पहाड़ी खाना तयार किया जाएगा इस तरह की मिलेट से बनी भी बहुत सारी चीज़ें यहां रहेंगे, जैसे पहला ही स्टौल बेकरी का रहेगा जिसको मोधी जी स्वेम देखेंगे, वाद 30 सेकेंड वहां भी रुकेंगे और हमारे स्टौल पर भी लगबागे एक मिलेट रुकने का हमें बताये गया है जिसमें वो मिलेट से समंदित पूरी जानकारी लेंगे और कैसे उत्राखनने इतने सालों में इन्वेस्टर सम्मिट में पहाडी वेंजनों की भी ज़्यादा धूम देखने को मिलेगी आने वाले विदेशी महमान भी सम्मिट के वहाने पहाडी खाने का स्वाद ले सकेंगे जिससे पहाडी वेंजन देशी नहीं विदेशों में अपनी धाग जमा सके नैनिताल से विरेन के साथ देहरादून से भारती सकलानी की रिपोर्ट सदिकारी कर्मचारियों पर जिम्मेदारी स्वापी जाएगी एन्वेस्टर समिट आठ और नौ डिसम्बर को होना है तो पहले दिन इन्वेस्टर समिट में प्रधान मंत्री होंगे और अलग-अलग देशों के राज़दूत होंगे सौस जादा वी आईपी मौजूद होंगे और यहीं वज़ाए कि सुरक्षा को लेकर खास तयारी की गई है दूसरे दिन ग्रेमांत्रे अमिट शाह भी सम्मिट का हिस्सा होंगे समापन वाले दिन तो ऐसे में दो दिन बहुत ही जादा चहल पहल वाले गहमा गहमी वालया दहरादून में होने वाला है और इन दो दिनों के लिए खास तयारी सुरक्षा व्यवस्था को लेकर की गई है जैसे कि अवगत हैं मानिय प्रधारमत्री जी का आगबन होने वाला है और उन्हों इन्वेस्टर सम्मिट में परदिवाग करेंगे और इस सम्मंद में जो मानिय प्रधारमत्री जी के सम्मंद में जो ब्लू बुक के सुरक्षा निर्देश है हम उनके अनुरूप दूटियां लगा रहे हैं इसमें करीब सारी 600 अधिकारी कर्मचारी और चार कमपनी पीसी की हम लगाएंगे उत्राखन सरकार को उम्मीद है कि इन्वेस्टर समिट से रोजगार के नैने मौके जन्म लेंगे और एक बड़ा निवेश प्रदेश में आएगा तो वहीं इसी इन्वेस्टर समिट से कुमाउ रीजन भी अच्छी खासी उम्मीद लगाए बैठा है यहां के उद्योगपती नई इंडुस्टरी लगने से ज़ादा पुरानी बंद पड़ी हुई इंडुस्टरी के शुरू होने की उम्मीद लगाए हुए है देरादून में ग्लोबल इंवेस्टर समिट की तयार्या अंतिम चरण में है लेकिन इस इंवेस्टमेंट समिट से जहां नए उद्योग खुलने की उमीद है वही पुराने बंद पड़े उद्योगों के फिर से शुरू होने की भी उमीद जगी है ऐसे में कुमाओ की हम्टी फैक्टरी की जगा भी कुछ नया उद्योग शुरू करने की मांग उठने लगी है हम्टी का बंद होना दुरभागेपूर्ण है क्योंकि विक्तिवारी जी की एक सोच थी लेकिन यदि उस स्थान पर यदि कोई अच्छा और सरकार जो है उसमें कोई उद्योग स्थापित करती है जो की यहां रोजगार भी स्थापित देगा लोगों को और छित का विकास भी उससे बढ़ेगा जाहिर है इन्वेस्टर समिट में हिस्सा लेने के लिए देश विदेश से कई बड़े उद्योग पती पहुच रहे हैं साथी प्रधान मंत्री नरेंड मोधी के पहुचने से भी इन्वेस्टमेंट समिट बड़ा हो चला है ऐसे में उम्मीद जताई जा रही है कि आने वाले दिनों में देव भूमी में रोजगार की संख्या बढ़ेगी दरसल साल 2005 से 2007 तर एंडी तिवारी के मुख्यमंत्री रहते हुए उत्राखण में कई बड़े ओद्योगिक घरानों ने इन्वेस्टमेंट किया था लेकिन उसके बाद ये सलसला थमसा गया त्रिवेंडर सिंग रावत ने मुख्यमंत्री रहते हुए कोशिश जरूर की लेकिन बहुत सफलता हाथ नहीं लगी अब क्या धामी की कोशिश रंग लापाती है ये देखने वाली बात होगी न्यूज एजिन के लिए हल्दुआनी से शेलेंडर नेगी की रिपोर्ट और अब देहरादून से खबर जहां विर्त विभाग के आदेशों के धज्या उड़ाई जा रही है दरसल निर्धारित मान्दे से जादा सैलरी समविधा कर्मी को दिये जा रहे है नियम के खिलाफ मन माफिक सैलरी कई विभाग दे रहे हैं उद्यान, UPCL, ITDA, महिला सशक्तिकरण के साथ ही तकरीबन दस विभाग ऐसे हैं जहां पर तै वेटन से जादा वेटन दिया जा रहा है तीन विभाग स्विकरित मान्दे से भी कम सैलरी दे रहे हैं ये विभाग अपने मर्जी से समिधा कर्मचारियों के तैनाती करते हैं और फिर मन मानी सैलरी देते हैं राजकोष पर अब इससे घाटा बढ़ गया है शासन ने समिधा कर्मचारियों के मान्दे और नियुकते को लेकर एक गाइडलाइन बनाई हुई है बावजूद इसके इस गाइडलाइन का पालन कई विभागों के हर से नहीं हो रहा है कई सारी विभाग, 10 से अधिक विभाग ऐसे हैं जो की उपनल के सासन ने से कर्मचारियों के नियमित भी किया गया है समान बेतन भी दिया जा रहा है विभागे समीधा पर भी लिया गया है आरोपी युवक अभी भी फरार है पितोरागड में प्रेमी के साथ मिलकर पती की हत्या की साजिश में एक महिला को गिरफतार किया है पुलिस ने पुलिस ने बताया कि आरोपी महिला का अपने देवर से अफेर था जिसकी वज़े से ही दोनों ने मिलकर पती को मारने की प्लानिंग की, बकायदा किलर को यूपी के लखनों से बुलाया, लेकिन पत्नी और उसके प्रेमी की साज़िश नाकाम हो गई पती के शिकायत पर पुलिस ने पत्नी, चचेरी भाई और किलर को गिरफतार किया है ये मामला पिथोरागड शहर के किदार कॉलोनी का है इधर कोड़द्वार के देवी रोड पर तड़ियाल चोग के पास भयानक सडक हाथसा हुआ और हाथसे में तीन गाड़ियों की आपस में भिडंत हो गई, चार लोग बुरी तरह से जखमी हो गए ये घटना सुबह तीन बजे की बताई जा रही है जब तेज रफतार कार रॉंग साइट से आ रही थी जिसने सामने से आ रही दो कारों को जोड़दार टकर मारी टकर इतनी जोड़दार थी कि आसपास के लोग तक बाहर निकलाए आनन फानन में घायलों को 108 की बदद से अस्पताल ले जाया गया दो की हालन गम्भीर बताई जा रही है हरिद्वार में अवैद रूप से चल रहे प्लास्टिक के गोदाम पर कारवाई की गए प्रदूशन नियंतरन बोर्ड और प्रिशासन के अधिकारियों ने सलिमपूर इस्थ प्लास्टिक के गोदाम में चापिमारी की और अवैद रूप से चल रहे पांच गोदामों को सील कर दिया तैसलदार के नेत्रतों में की गई चापिमारी से गोदाम संचालकों में हड़कम मच गया इन सभी गुदामों में मशीनों से प्लास्टिक स्क्रैप का इखटा कर अवैद रूप से उसके बंडल बनाए जा रहे थे जो गुले टाइप के बनाने की मशीने भी मिली है जिसके संबने पल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के द्वारा जो अनिमित पाई गई है उसके दृष्टिकात पल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के द्वारा लगभग पांच ऐसे गुदामों को सील कर दिया गया है और आगे भी जारी है। जारी में गड़े मिले हैं, कई जगा तो गाड़ी चलाने तक कि ये स्थती नहीं है सड़कों पर, जिसके बाद ये एक्शन लिया गया। करोडों की लागत से बना, पितहौरागड एंजिनिरिंग कॉलेज, ब्रहष्ट सिस्टम की भेट चड़ गया। बिना इस्तमाल किये ही इंजिनिरिंग बिल्डिंग खंधर में तबदील हो गई है और अब जाकर इसमें निर्मान एजेंसी के खिलाफ केस दर्च किया गया। लेकिन सालों से इंजिनिरिंग कॉलेज की बर्बादी को देख रहा सिस्टम तम जागा है जब मामला हाई कोट पहुचा। साथ साल की लंबी जद्धो जहत के बाद मड में सीमानती इंजिनिरिंग कॉलेज की बिल्डिंग तयार हो पाई लेकिन हैरानी इस बात की है कि 18 करोड की लागत से बनी ये बिल्डिंग यूज होने से पहले एक खंडहर में तबदील हो गई करोडों की लागत से बनी इस बिल्डिंग में जहां निहायती घटिया दर्जे का काम हुआ वहीं जगे के चैन में भी तमाम काईदे कानुनों की सरयाम धज्जिया उड़ाई गई यूपी निर्मान डिकम की बनाई ये बिल्डिंग आदे से ज़्यादा मल्गे में पटी है और यहीं नहीं इसके चारों तरफ भारी लेंड्स्लाइट भी हुआ है लगातार सवालों के घेरे में आने पर आकिरकार अब जाकर कारेदाई संस्था के खिलाब जाँच शुरू हो पाई है सालों से खंडर बनी बिल्डिंग निर्मार जाँच की याद अधिकारियों को हाई कोट की फटकार के बाद आई है कोट ने घटिया निर्मार कारियों का खुद संग्यान लेते वे करोणों की बरबादी पर कई सवाल खड़े किये थे कोट की सकृता के बाद अब जाकर टेखनिकल युनिवेस्टी भी जागी और उनिवेस्टी के निर्देश पर निर्देशक ने यूपी निर्मार निगम के खिलाब के इस दर्श के लाड़ा लेकिन सवाल ये है कि करोणों की बंदरबांठ करने वाली कारिदाई संस्ता पर एक्शन लेने में आखिर सालों का सफर क्यों दै करना बड़ा 18 करोल की इस बिल्डिंग में करोलो की मशीने भी बरबाद हो रही है यही नहीं स्थाई केमपस नहीं होने के करण इंजिनेरिंग कॉलेज जैसे तैसे जी आईसी में चल रहा है अब तक कारेदाई संस्ता के ब्रहशचार पर नेता अपसरों की चुपी पर कई सवाल भी खड़े हो रहे अब जब सालों की चुपी तोड़कर यूपी निर्मान निगम के खिलाब एफायार के साथ चांस तेज हो गई है तो उम्मीद की जाने चाहिए कि दोशी सलाखों के पीछे भी जाएंगे न्यूज जचिन के लिए पिथोरा करते विजवर्धन उपरेती की रिपोर्ट और आगे बढ़े से पहले पहाड की दस बड़ी खबरों पर नज़र डालते हैं पहाड टॉप 10 में राज्य की नदियों में मशीनों से खनन के लिए सरकार हाई कोट पहुँची मशीनों से खनन की परमेशन मांगी गई रोदरप्रया के शेत्र पंचायर जखूली की बैठक में सदस्यों ने जमकर बवाल काटा सदस्यों का कहना है कि बैठक में हमेशा अधिकारी गाइब रहते हैं जिसे विकास के काम बाधित होते हैं रूर्की के कई इलाकों में प्रतिबंद के बावजूद कई नशीली वस्तूइं बेशी जा रही हैं पोलिस ने कहा कि इस तरह की सामगरी बेचने वालों पर कारवाई की जाएगी राज्य की अदालतों में सांसा और विधायकों पर दर्ज केसिस की जल सुनवाई के लिए हाई कोट ने राज्य सरकार से दो हफ़ते में केसिस की जानकारी मांगी अल्मोडा मेर लोकसभा चुनाओ को लेकर जिला प्रिशासन ने अभी से तैयारियान शुरू कर दी है चैविधान साभाओं के लिए जागरुकता रत रवाना किये गये बागेश्वर में युवा कल्यान विभाग में जिलास्तरिय युवा महुत्सों का आयोजन के आज इसमें छोलिया डांस की सभी ने तारीफ की हल्दवानी में तीन दिन तक चलने वाले एंटर स्कूल बास्किट बॉल टोर्नामेंट की शुरुवात कई स्कूलों के बच्चे शामिल हो रहे जागेश्वर दौरे पर भारती पुरा तत्व सर्वेक्षण के पूर्व महाने देशक महीं उन्हों ने कहा जागेश्वर धाम कुमाओं की महतोपोन धरोहर है उत्तरकाशी के ब्रमखाल के ब्रमभा का पौरानिक मंदिर परेटन विभाक के उपेक्षा का दंश झेल रहा परेटन विभाक को मंदिर की कोई जानकारी ही नहीं बागेशुर में एतिहासिक उत्तरायनी मेले को लेकर तैयारियां शुरू डियम की अधिक्षिता में बैठा कोई जिसमें कई वर्गों के लोगों ने अपने सुझाव दिये प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी की गारंटी काम और जीत की गारंटी इसी पर बीज़पी तीन राज्यों में सरकार बनाने जा रही है लेकिन विपक्ष का कहना है कि क्या सस्ते सिलिंडर की गारंटी चुनावी राज्यों के लिए ही है हमारे लिए नहीं प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी का नाम जीत की गैरेंटी है और प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी का काम जीत की गैरेंटी है राजस्थान मध्यप्रदेश शत्यसगर में जीत के साथ ये बात साबिस हो चुकी है उम्मीद यही है कि सरकार बनने के साथ बीजेपी सस्ते सिलेंडर का वादा पुरा करेगी और 900 रुपए का मिल रहा गया सिलेंडर 450 से 500 रुपए का मिलेगा। सिलेंडर की कीमत में आधि के अंतर पर विपक्षन सवाल खड़े किये हैं। 36 गर में कॉंग्रिस के सीनियर आप्जरवर प्रीतम सिंग के मताबिक क्या प्रधान मंत्री की गैरंटी चुनावी राज्यों में ही मिलेगी बाकी सब का क्या होगा। प्रीतम सिंग ने कहा कि प्रधान मंत्री देश के है, इसलिए महगाई में इस गारंटी का फायदा सब को मिलना चाहिए, पर बीजेपी ऐसा करेगी नहीं देश करने राजियों में क्या होगा? तो प्रधान मंत्री जब कोई बात कहता है, देश के परिविक्ष में कहता है। देश में अगला चुनाव लोगसभा चुनाव है, इसमें उत्राखन में बीजेपी जहाँ प्रधान मंत्री नरेन मोदी के वादो और काम की गैरेंटी को भुनाना चाहती है। वही विपक्ष की कोशिश सस्ते सिलेंडर की डिमांड करके दवल इंजन की सरकार को घेरने की है। होम गार्ड के लिए CSD कैंटीन की सुभधा शुरू की जाएगी, ये एक बड़ी बात है। और इसी के लिए विशेश कार्ड बनवाए जाएगे। होम गार्ड के पदों पर जल्दी 320 भरतियां भी होंगी। इसी के साथ होम गार्ड के ट्रेनिंग के लिए प्रेम नगर में फारिंग रेंज बनाया जाएगा। बड़ी संक्या में बूटर साइकल की खरीद की जल्दी। उच्छे हिमाइले शेत्रों में ज्यूटी पर प्रोचाहन राशे दी जाएगी और रेस्क्यू सेंटर और हॉस्टल का निर्मान किया जाएगा। खबर अलमोडा से जागेश्वर धाम की आरती का लाइफ प्रसारन शुरू हो चुका है। ये मोधी के जागेश्वर धाम आने के बाद से ये फैसला लिया गया। और अब शाम की आरती का लाइफ टेलेकास्ट किया जाएगा। परेटन विभाग अपनी वेबसाइट पर ये लाइफ टेलेकास्ट करेगा। लाइफ आरती के दोरान हजारों की संध्या में यूपी दिल्ली गुजरात और पशिक मंगाल के श्रंधालू जोड़ने शुरू हो चुकी। रुद्रप्रया के तल्ला नगपूर पट्टी में 30 साल बाद अद्भुत नजारा दिखा। यहां नौजियूला की आराथ्या देवी माचर्णिका नारी की देवरा यात्रा निकाली गई। यहात्रा 30 साल बाद हो रही है। गाउं गाउं में देवी भ्रमण के दौरान भक्तों को सुख सम्र्णिका आशिरवाद दे रही है। जिससे लाके में लोगों में काफी खोशी है। इसी के साथ यहां रुकेंगे एक ब्रेक के लिए खबर जा रही है।